HARYANA से बड़ी खबर सामने आ रही है। JJP राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रामकुमार गौतम का इस्तीफा। पार्टी को हमने खड़ा किया है, ये कहना है रामकुमार गौतम का। दुष्यंत को हमने बनाया डिप्टी सी एम। रामकुमार गौतम का बड़ा बयान सामने आया है। क्या JJP में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है? रामकुमार गौतम ने दुष्यंत के विभागों पर नाराजगी जताई है। क्या कुछ कहा उन्होंने, सुनिए।
में नहीं रहते वो मेरे को बनाने में। ये तो खेल खत्म, पैसा जम ईब के है। ग्यारह महक में ले रहा खोपरे के लाए जीव रहा है। अरे भले आदमी और भी बसे हैं तेरे, ये नौ एम एल ए बना रखे हैं, इनके भी लोगों ने वोट दे दे के बनाए, एकले को नहीं बने। बहुत बड़ा जख्म कर रखे हैं लोगों के, सारे एम एल ए परेशान है, एक भी नहीं। कोई एक आधा आली पाली नस्ल का हो, कहने का मतलब जिसने अकले नहीं हो उसकी बात नहीं आ रही है। क्या मतलब है? तीन महीने में टेस्ट लूंगा, तू टेस्ट लेगा, पहले टेस्ट ले है तू, जब तू एम एल ए बना उस वक्त कहता ये बात, मैं टेस्ट लूंगा
के बारे में आपने बोला है, पार्टी छोड़ दी क्या?
ना। पार्टी क्यों छोड़ दूंगा? पार्टी मेरी बनाई है, संस्थापक हूं इस पार्टी का, क्यों छोड़ दूंगा पार्टी भाई?
तो आपने अभी कहा ना मैं उससे दूर हो चुका हूँ।
दूर तो वही वाइस PRESIDENT बना रखा था मेरे को ऑल इंडिया का। ऑल इंडिया की तो यह पार्टी भी नहीं है, तो उरे इसी को है। एक राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना रखा था, तो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद तो भाई मैंने छोड़ दिया, इब्बे छोड़ रहा हूँ, थारे को बता दिया, ठीक है। और बता, और पार्टी में तो भाई कानून ऐसा बन रहा है, पार्टी में तो बना रहूंगा, कोई ऐसी स्टेज अभी आई नहीं, क्योंकि पार्टी तो जब भी छूटेगी जिस दिन एम एल ए का पद भी छोड़ दूंगा, अरे पार्टी ने भी छोड़ दूंगा, ऐसी नौबत तो अभी आई नहीं। ये दुष्यंत को मैंने बनाया है डिप्टी चीफ मिनिस्टर, यो के मांगे था जब इसकी माँ लड़ी है ब्रजेंद्र की, पर तो ब्रजेंद्र जब इसको साढ़े नौ हजार से मेरी सपोर्ट के बावजूद उचाने में हारा है दुष्यंत, ब्रजेंद्र जीता तो ये तो उसकी माँ लड़े थी, कोई कासू रांगड़ थोड़ी लड़े था। ये तो मेरे पास टिकट थी यहाँ और आले दिवाले सिस्टम बना रखा था। अब जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया है, हम नौ एम एल ए हैं, नौ एम एल ए ने बनाया है, और एम एल ए जो बनाया है उसमें हमारा अहम रोल है, और इसका एक एम एल ए नहीं और भी बहुत एम एल ए हैं जो हमारी मदद से बने हैं।
तो नीरज शर्मा कांग्रेस विधायक हमारे साथ में जुड़ चुके हैं। नीरज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Janta TV पर।
धन्यवाद जी, धन्यवाद जी।
नीरज जी, रामकुमार गौतम ये कहते नजर आ रहे हैं कि पार्टी मेरी मेरी जो है खड़ी की हुई है, और ऐसे में उन्होंने DUSHYANT CHAUTALA के जो विभाग हैं जो मिले हैं उनको, उस पर भी सवाल उठाए हैं। आपका क्या कहना है?
अब इसमें हम तो क्या कह सकते हैं जी, ये तो उनकी पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है और असंतोष जरूर है पार्टी के अंदर, वो दिख रहा है।
जी।
और HARYANA के अंदर हमारे सी एल पी लीडर साहब और प्रदेश अध्यक्ष और हमारे तमाम आले बड़े नेता कह भी रहे हैं कि जो HARYANA में सरकार बन रही है ये जनादेश के विपरीत की सरकार है।
जी जी।
जनादेश इस चीज का नहीं मिला था। भारतीय जनता पार्टी चालीस सीटों पे चुनाव जीती है, पचास सीटों पे जनादेश उसको जनता ने सत्ता से बाहर रहने का दिया था। और इस तरीके की जो सरकारें बनती हैं उनके अंदर ये सब चीजें होती होती हैं।
जी। उन्होंने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है नीरज शर्मा जी, और वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि मैंने पार्टी नहीं छोड़ी है, मैंने सिर्फ पद छोड़ा है।
हाँ, मेरे को भी, हाँ, उन्होंने अपनी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष से छोड़ा है, उसके साथ भी उनका मैं बयान देख ही रहा था कि भाई मैं एम एल ए की सीट से नहीं छोड़ रहा हूँ। ये उनका व्यक्तिगत निर्णय हो सकता है रामकुमार गौतम जी का।
जी। नीरज जी, ऐसे में आपको क्या लगता है कि जिस तरीके की विभागों को लेकर के खींचतान चल रही है उससे नाराज थे रामकुमार गौतम, या फिर क्या कुछ वजह हो सकती है इसके पीछे?
रामकुमार गौतम जी हमारे बुजुर्ग हैं, आदरणीय हैं।
जी,
मैं कुछ ज्यादा ना कह के बस इतना ही कह सकूंगा कि राजनीति संभावनाओं का खेल है, देखिए क्या संभावना निकलती है इसके अंदर।
जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद नीरज जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, हम जानकारी साझा करने के लिए।
और।
नीरज शर्मा जुड़े, पार्टी विधायक थे, कांग्रेस विधायक हमारे साथ में नीरज शर्मा जुड़े, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि ये JJP का अपना अंदरूनी मामला है, इसमें मैं क्या कहूं, लेकिन हाँ इतना तो तय है कि जो जनता का जनादेश था उसके खिलाफ जा करके ये सत्ता हासिल करी है भारतीय जनता पार्टी और JJP ने, और उसी का नतीजा है जो आप टीवी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं। आपको बता दें रामकुमार गौतम वरिष्ठ नेता हैं, बड़े नेता हैं, बड़ा कद है इनका, और ऐसे में उन्होंने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा मेरी बनाई पार्टी है, मैंने पार्टी नहीं छोड़ी है, सिर्फ पद छोड़ा है। और साफ तौर पर उन्होंने कहा कि वैसे तो वाइस PRESIDENT बना रखा था, लेकिन या तो पार्टी इंडिया स्तर की नहीं है या तो फिर सब कुछ जो है वो DUSHYANT CHAUTALA ने अपने हाथ पे ले लिया है। मेरे संज्ञान में नहीं है गौतम के इस्तीफे की बात, ये कहना है DUSHYANT CHAUTALA का। रामकुमार गौतम के बयान पर DUSHYANT CHAUTALA की प्रतिक्रिया सामने आई है। मेरे संज्ञान में नहीं है गौतम के इस्तीफे की बात, ये कहना है DUSHYANT CHAUTALA का।
आज इस्तीफा दे दिया है और जो है कह रहे हैं कि राम कुमार गौतम ने क्या कुछ कहेंगे अभी से पार्टी में इस तरह की चीजें?
मेरे संज्ञान में मामला आपने लाया है, अगर दिया है तो उसकी आ, उसको देख भी लेंगे और किस कारण दिया है वो तो वो बता पाएंगे, ज़्यादा बेहतर है।
आज इस्तीफा दे दिया है और जो है कह रहे हैं कि राम कुमार गौतम ने क्या कुछ कहेंगे अभी से पार्टी में इस तरह की चीजें?
मेरे संज्ञान में मामला आपने लाया है, अगर दिया है तो उसकी आ, उसको देख भी लेंगे और किस कारण दिया है वो तो वो बता पाएंगे, ज़्यादा बेहतर।
तो हमारे साथ में JJP के विधायक देवेंद्र बबली जुड़ चुके हैं। देवेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है Janta TV पर आपका।
धन्यवाद जी।
देवेंद्र जी, जिस तरीके की घटनाएं पार्टी के अंदर हो रही हैं, इस पे आ, कि, आपको कितना संज्ञान है? क्योंकि आपके डिप्टी सी एम तो कह रहे हैं कि मुझे मेरे संज्ञान में नहीं है ये मामला, तो सबसे पहला सवाल यही बनता है कि आपके संज्ञान में है कि नहीं है?
नहीं मैम, देखिए ये हमारे संज्ञान में नहीं है। हमारे तो पार्टी जो मेंबरशिप अभियान में हम तो बिजी हैं, उसमें लगे हुए हैं। हमारी मीटिंग चल रही है डिस्ट्रिक्ट वाइज।
जी जी
अभी आपके माध्यम से पता चला है कि कुछ ऐसा हुआ है, तो हमारे संज्ञान में भी नहीं है।
जी देवेंद्र जी, लेकिन सवाल ये कि प्रदेश में अगर इतनी बड़ी कोई घटना हो जाए, हाँ, तो आप उस पर जो है नजर रखने का दावा करते हैं, और पार्टी के भीतर ही इतनी बड़ी घटना हो गई, रामकुमार गौतम छोटा नाम नहीं है, उन्होंने उपराष्ट्र उपरा जो है पद से जो है इस्तीफा दे दिया है, और ऐसे में आप कह रहे हैं कि आपको पता नहीं है राष्ट्रीय उपाध्यक्ष के पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया।
जी नहीं, बेसिकली हमारी हमारी पार्टी मीटिंग में मैंने बताया मेंबरशिप अभियान चला हुआ। अभी हम रोहतक से, अभी जींद से, अभी हम तो बाई रोड कैथल हमारी मीटिंग है कार्यकर्ताओं की, जो हमने एक मेंबरशिप अभियान चलाया हुआ है, उसके लिए हम पदाधिकारी से मिलने में लगे हुए हैं। हमारी कमेटी बनी, उसके हम सदस्य हैं।
जी
तो हम अगर टीवी के सामने बैठेंगे तभी तो ये चीजें सामने आएंगी निकल के। जी।
जी देवेंद्र जी, लेकिन अब ये भी सवाल जो है कई विपक्षी दल जो हैं कई आपको लगातार घेर घेर रहे थे जब सत्तासीन आप हुए, बीजेपी के साथ जो है जब आपने अलायंस में पार्टी जो है संभाली है, सत्ता संभाली, उसके बाद कई सारे सवाल या निशान भी खड़े हो रहे थे, और ऐसे में क्या रामकुमार गौतम का ये जो स्टेप अब सामने आया है, अब तो आपके संज्ञान में आ गया है, अब आपका नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? पहले सुन लीजिए रामकुमार गौतम क्या कह रहे हैं।
में नहीं रहते वो मेरे को बनाने में। ये तो खेल खत्म, पैसा जम ईब के है। ग्यारह महक में ले रहा खोपरे के लाए जीम रहा है। अरे भले आदमी और भी बसे हैं तेरे, ये नौ एम एल ए बना रखे हैं, इनके भी लोगों ने वोट दे दे के बनाए, एकले को नहीं बने। बहुत बड़ा जख्म कर रखे हैं लोगों के, सारे एम एल ए परेशान है, एक भी नहीं। तो एक आधा आली पाली नस्ल का हो, कहने का मतलब जिसने अकले नहीं हो उसकी बात नहीं आ रही है। क्या मतलब है? तीन महीना में टेस्ट लूंगा, तू टेस्ट लेगा, पहले टेस्ट ले है तू, जब तू एम एल ए बना उस वक्त कहता ये बात, मैं टेस्ट लूंगा
के बारे में आपने बोला है, पार्टी छोड़ दी क्या?
ना। पार्टी क्यों छोड़ दूंगा? पार्टी मेरी बनाई है, संस्थापक हूं इस पार्टी का, क्यों छोड़ दूंगा पार्टी भाई?
तो आपने अभी कहा ना मैं उससे दूर हो चुका हूँ।
दूर तो वही वाइस PRESIDENT बना रखा था मेरे को ऑल इंडिया का। ऑल इंडिया की तो यह पार्टी भी नहीं है, तो उरे इसी को है। एक राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना रखा था, तो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद तो भाई मैंने छोड़ दिया, इब्बे छोड़ रहा हूँ, थारे को बता दिया, ठीक है।
और बता, और पार्टी में तो भाई कानून ऐसा बन रहा है, पार्टी में तो बना रहूंगा, कोई ऐसी स्टेज अभी आई नहीं, क्योंकि पार्टी तो जब भी छूटेगी जिस दिन एम एल ए का पद भी छोड़ दूंगा और इस पार्टी ने भी छोड़ दूंगा, ऐसी नौबत तो अभी आई नहीं। ये दुष्यंत को मैंने बनाया है डिप्टी चीफ मिनिस्टर, यो के मांगा था जब इसकी माँ लड़ी है ब्रजेंद्र की, पर तो ब्रजेंद्र जब इसको साढ़े नौ हजार से मेरी सपोर्ट के बावजूद उचाने में हारा है दुष्यंत, ब्रजेंद्र जीता तो ये तो उसकी माँ लड़े थी, कोई कासू रांगड़ थोड़ी लड़े था। ये तो मेरे पास टिकट थी यहाँ और आले दिवाले सिस्टम बना रखा था। अब जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया है, हम नौ एम एल ए हैं, नौ एम एल ए ने बनाया है और एम एल ए जो बनाया है उसमें हमारा अहम रोल है, और इसका एक एम एल ए नहीं और भी बहुत एम एल ए हैं जो।
तो देवेंद्र जी, आपने सुना किस तरीके से रामकुमार गौतम काफी आग बबूला नजर आ रहे हैं,
जी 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 मैम।
काफी वरिष्ठ नेता हैं देवेंद्र जी। तो अब ऐसे में DUSHYANT CHAUTALA से हमारे संवाददाता ने बात करने की कोशिश करी तो उन्होंने कहा कि अभी मेरे संज्ञान में खैर ये मामला नहीं है, तो अब तो संज्ञान में आ गया, अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा JJP का?
देखिए मैम, वो तो हमारे पार्टी के जो नेता हैं दुष्यंत जी और जो पार्टी के और पदाधिकारी है वो तो उन उनके विवेक पे, हम तो विधायक हैं, तो उन्होंने फैसले लेने क्या लेना है, बाकी वो ज्यादा बेटर रहेगा कि आप गौतम साहब से पूछेंगे, उन्होंने ऐसे बयान दिए, वो तो वही बता सकते हैं।
जी
क्योंकि
जी देवेंद्र जी, लेकिन जिस तरीके से वो आग बबूला नजर आ रहे हैं रामकुमार गौतम, तो ये एक दिन का जमा गुस्सा तो नहीं है, एक दिन का गुस्सा नहीं है कि तुरंत फट पड़ा। ये समझ में आ रहा है कि काफी दिनों से ये गुस्सा इकट्ठा हो रहा था और आखिरकार जब इंतहा की हद हो गई तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद से।
मैम ये तो वही बता पाएंगे दादा गौतम जी, बाकी पार्टी का मामला है उसमें दुष्यंत जी देखेंगे।
जी रामकुमार जी, देवेंद्र जी, यहाँ यहाँ तक कह दिया है रामकुमार जी ने कि जो डिप्टी सी एम का पद मिला है DUSHYANT CHAUTALA को, वो सब मेरी वजह से है, पार्टी खड़ा करने का काम मैंने किया, अब मुझे ही किनारे किया जा रहा है।
मैंने बताया तो मैम, वो तो उन्होंने जो सवाल क्वेश्चन किए हैं या जो जो बातें कही हैं।
चलिए देवेंद्र जी हमारे साथ में बने रहिए, जयप्रकाश जी हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, कांग्रेस नेता हैं आप। जयप्रकाश जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
जयप्रकाश जी, देवेंद्र बबली JJP विधायक जुड़े हैं हमारे साथ में और DUSHYANT CHAUTALA का भी बयान अभी हमने सुनाया। रामकुमार गौतम जिन्होंने अपने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है, एम एल ए अभी भी वो JJP के हैं, और DUSHYANT CHAUTALA का साफ तौर पर कहना है कि मामला उनके संज्ञान में नहीं है।
तो देखिए, पहले तो मैं हमारे भाई देवेंद्र बबली को मुबारकबाद देता हूँ जीत की भी, नए वर्ष की भी, आपके माध्यम से जनता को भी, साथियों को भी।
जी, जी
मैडम, बात यह है कि ये जो JJP है ये पहली बार इन्होंने ऐसा थोड़ा किया है।
जी, जी।
दादा गौतम का क्या कसूर है? ग्यारह महकमे अकेला लेकर बैठ गया। मैंने चालीस साल की राजनीति में पहला ऐसा अवसर देखा है जब पार्टियों के मिनिमम कॉमन प्रोग्राम पहले बनते हैं
जी जी,
उसके बाद में समझौते होते भी क्या लोगे क्या दोगे, क्या हमने जनता से वायदा किया। सबसे बड़ी बात तो ये कि पार्टी कहाँ बच गई, ये तो व्यवसायिक बच्चे हो गए हैं
जी,
कारपोरेट। जो चौधरी रणजीत सिंह ने ठीक कहा था पावर मिनिस्टर ही की उसमें सरकार में, ये तो व्यवसायिक है, व्यापारिक बच्चे हैं,
जी, हम्म हम्म
तो डिस्को में काम करने वाले हैं, डिस्को में जाने वाले हैं, हेलीकॉप्टर हवाई जहाज में उड़ने वाले हैं।
हम्म हम्म
जनता को पता है कि ग्यारह महकमे लेकर के जो एक महकमा बेचारे को दिया है, वो भी पुरातत्व विभाग जो HARYANA प्रदेश का, उनमें कोई उसका वजूद ही नहीं उस महकमे का, जो इंडिपेंडेंट चार्ज है अनूप धानक के ऊपर पास, पुरातत्व विभाग भारत सरकार का महकमा मूर्ख बनाया इसने उसको भी, लोगों को भी। तो ग्यारह महकमे अकेला लिए बैठे हैं।
हम्म
मैं मुझे आश्चर्य इस बात का है कि ये और बाकी के विधायक जुड़ कैसे रहे अब तक, ये बहुत लेट कर दिया, क्योंकि ये जो JJP है ये धन और दौलत के ऊपर बनी हुई पार्टी है।
हम्म हम्म
ऐसे ही पैसे लेकर के इन्होंने लोकदल को ब्रेक किया, ऐसे ही JJP ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा के खिलाफ कैंडिडेट खड़ा किया अपने भाई को, छोटे लड़के को, क्या नाम है ये, दिग्विजय सिंह को।
हम्म।
और सारी जनता जानती है कि जिस तरीके का माहौल इन्होंने किया, तो पैसे की राजनीति कर रहे हैं, ये जनता की सेवक की राजनीति नहीं कर रहे, जनता के दुख की राजनीति नहीं कर रहे।
देवेंद्र जी, बड़ा बयान है यहाँ पर जयप्रकाश जी का, कह रहे हैं कि पैसे पर खड़ी पार्टी है और रामकुमार गौतम जी भी ने, ने भी कहा कि जाट नेता के तौर पर वो अपने से बड़ा किसी को देखना नहीं चाहते हैं।
बिल्कुल सही बात है ये आपकी।
जी देवेंद्र जी,
ये तो ये ये कुछ है ही नहीं,
जी मैम
जी जवाब दीजिए, जयप्रकाश जी के सवाल का भी जवाब दीजिए और रामकुमार गौतम ने
ये तो कुछ है ही नहीं।
नहीं नहीं नहीं
भी जो आरोप लगाए उसका भी जवाब दीजिए।
मैम, इसका जवाब आप मेरे से क्यों मांग रहे हैं? जो आरोप लगा रहे हैं वही जवाब देंगे। मैं आज पार्टी के मैं JJP के टिकट से विधायक हूँ।
नहीं नहीं देवेंद्र जी, इस तरीके से बच जाना, इस तरीके से साफगोई से बच जाना ये हल नहीं है। आप JJP का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं हमारे सामने और आप इतनी साफगोई से सवालों से बच नहीं सकते हैं।
हाँ, मैं टोहाना हल्के के टोहाना हल्के की जनता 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 टोहाना हल्के की जनता का एज ए विधायक उन्होंने अपने वोट की ताकत से बना के JJP की टिकट पे मुझे बना के भेजने का काम किया, तो मैं जनता टोहाना हल्के की जनता का प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ। पार्टी का प्रतिनिधित्व अलग होता है प्रदेश में, हमारे दुष्यंत जी करते हैं और जो पार्टी में सीनियर लीडर हैं वो कर रहे हैं।
हम्म
मैं मेरे तो एक विधायक एक टोहाना हल्के की मेरे को ड्यूटी जनता ने पार्टी ने दी है, उस पर मैं अपने काम पे लगा हूँ।
तो ये मान लिया जाए देवेंद्र जी कि आप सवालों से पल्ला झाड़ रहे हैं?
नहीं, पल्ला मैंने जो बात कहनी थी वो आपको मैंने कही है, इसमें पल्ला झाड़ने वाली बात तो है नहीं कोई। जो चीज जिस क्राइटेरिया को मैं
लेकिन आरोप बड़े हैं देवेंद्र जी, आरोप बड़े हैं। रामकुमार गौतम कहते हैं कि जाट नेता के तौर पर अपने आप से बड़ा चेहरा नहीं देखना चाहते हैं DUSHYANT चौटाला, दिग्विजय चौटाला।
नहीं, वो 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 बड़े वो बड़े आरोप है हमारे हमारे पार्टी के, जो जो हमारे पार्टी ऐसा देखिए, वो पार्टी में बड़े हैं तो बड़े वही रहेंगे। अब उस पार्टी के टिकट से हम लड़े, हम विधायक हैं, हमने जनता ने हमें विधायक बनाया है, पार्टी के लोगों ने इसमें मदद हुई है, तो एज ए विधायक ही तो हम अपनी बात कर सकते हैं, उससे फालतू बात हम क्या करें बताइए आप।
जी जयप्रकाश जी, क्या कहना है आपका?
जी नहीं, इनकी बात ठीक है हमारे भाई की, ये अपनी ताकत से जीते हैं। ये एक मैं देवेंद्र भाई जो कह रहे हैं, इनकी एक अच्छी बात ये मानता हूं कि सिंबल तो जरूर इनके पास JJP का था, लेकिन चेहरा जो था वो देवेंद्र बबली का था। इसकी अपनी मेहनत थी कई वर्षों की और अपने समाज सेवी था, अच्छा इलाके का, उससे जीता है। ये तो बात इनकी ठीक है। और ये जवाब मैं कहता हूं दुष्यंत सुनता होगा, दुष्यंत का भाई दिग्विजय सुनता होगा, वो जवाब दे मेरी बात का। क्या उन्होंने इस जिस तरीके का माहौल आज HARYANA में पैदा किया है, जो जिन भाइयों ने JJP को वोट दिया है उनके वोट को बेचने का काम नहीं किया बीजेपी के हाथों। जो JJP बीजेपी के मैनिफेस्टो के खिलाफ चुनाव लड़ी थी, आज उसी मैनिफेस्टो का इन्हें समर्थन कर दिया, तो इसका मतलब कि क्या ऐसा लोभ लालच था, क्या ऐसी परिस्थितियां थी जिससे कि दुष्यंत ने अपनी पार्टी का समर्थन किया वहां पर? इसका मायना है कि लोभ और लालच के वशीभूत ये बिकते।
देवेंद्र जी देवेंद्र जी ग्यारह महकमों का यहाँ पर रामकुमार गौतम भी जिक्र करते नजर आए। अभी जयप्रकाश जी भी कह रहे हैं कि ऐसी क्या जल्दी जल्दी थी कि आपने कॉमन मिनिमम प्रोग्राम डिस्कस किए बगैर सबसे पहले विभागों का ही बंटवारा कर लिया। ग्यारह विभाग DUSHYANT CHAUTALA ने अपने पास ही रख लिया और इसी पर गुस्सा भी नजर आ रहे हैं रामकुमार गौतम। और ये गुस्सा एक दिन का तो कोई है नहीं कि आज ही गुस्सा हुए, आज ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, आज ही पद छोड़ दिया। पार्टी के भीतर भी उन्होंने गुस्सा जाहिर किया होगा इससे पहले।
और इससे भी बड़ी मैडम मैडम प्लीज, इससे भी बड़ी बेईमानी है दुष्यंत की, जो कॉमन
जयप्रकाश जी, देवेंद्र जी को जवाब दे लेने दीजिए।
मैम वो वो फैसला पार्टी के एंड पे होता है, पार्टी के नेता लेते हैं। आ, आगे आ जाओ, मैं फोन पर आगे आ जाओ। वो वो फैसला आ, आगे चलो आप लोग। वो फैसला पार्टी के लीडर लेते हैं, पार्टी के नेता लेते हैं। वो हमारे हम हम उसको लेने के लिए एलिजिबल नहीं है। हम विधायक के तौर पे अपने हल्के में काम करने में लगे हुए हैं जी, धन्यवादी दौरे चले हुए हैं, लोगों की जन समस्याएं हैं उनको लेके खुले दरबार लगाए जा रहे हैं, जनता ने वोट दिया है, वो जनता के प्रति हमारी जो ड्यूटी बनती है हम तो उसमें लगे हुए हैं। ये पार्टी की फैसले बैठ छोटी मोटी बात
जनता के प्रति ड्यूटी का आप जिक्र कर रहे हैं ना देवेंद्र जी, तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम भी तो जनता के प्रति ही ड्यूटी है JJP की,
है जी। हाँ बिल्कुल है, मैं मना करता हूँ। वो दूसरे वो वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की चर्चा तो हमारे जो मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री जी पूरा कैबिनेट बैठ के पहले बढ़ने से पहले कर चुके हैं।
तो वो कब बनेगा, वो कब बनेगा? जी।
वो तो दोनों के जो हमारे मैनिफेस्टो थे उसमें कहाँ कहाँ किस किस चीज को आप कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की वजह तो जैसे इंटरव्यूज थे जो तीन सौ किलोमीटर दूर होते थे, बैठते ही पहले जो विधानसभा स्तर पर आप देखिए वो पचास किलोमीटर के दायरे में ले आए। अब बुढ़ापा पेंशन के बारे में भी चर्चा चली हुई है, जो पचहत्तर परसेंट HARYANA में रोजगार देने की बात थी HARYANA के युवाओं को, उस पर भी चर्चा चली है। ये सारी चीजें धीरे धीरे समय लगेगा, अभी सरकार को टाइम कितना हुआ है।
जी जयप्रकाश जी, आपका क्या कहना है?
ये मैं नहीं नहीं नहीं, ये तो यही बात कहेगा हमारा साथी।
धीरे धीरे समय लगेगा, सरकार को भी कितना टाइम हुआ है?
ये जो छोटा मुख्यमंत्री है, ये छोटा मुख्यमंत्री ये कहता था कि पहली कलम से इक्यावन सौ रुपए दूंगा, कलम तो कहीं चल ली। इससे साबित होता है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की कमेटी में जानबूझ करके शामिल नहीं हुआ। इन्होंने अनूप धानक को और उसको कर दिया फोगाट को, कि ये अपने आप को बचना चाहता है कि बुराई मेरे सिर पे ना आए। इसको बोलते हैं अंग्रेजी में फेस सेवर। जो नेता फेस सेवर होता है वो साथियों की बलि हमेशा देता है। तो ये फेस सेवर है, इन्होंने अपने परिवार की बलि दे दी, चौटाला परिवार की, अब खुद सत्ता हासिल करने के लिए। अब इन्होंने अपने नौ विधायकों की बलि दे दी खुद को छोटा मुख्यमंत्री बनने के लिए।
जी
छोटा ही मुख्यमंत्री बनना था तो चौटाला परिवार में बन जाता छोटा मुख्यमंत्री, तो वो भी बना देते। तो ये तो फेस सेवर है। मैं कहता हूं कि ये तो बहस का इशू ही नहीं है मैडम, क्योंकि JJP का नाम ही इस तरह का, चाबी चाबी तो अपने पास है, गले में रख के सारा दस के दस एम एल ए की पावर और अपना बैठ गया ग्यारह महकमे लेकर के।
जी
इसी इसीलिए तो चुनाव निशान चाबी लिया था कि भाई दरिया, हमारे बांगर में कहावत है, दरिया डका छड़िए ना बाकी घर तेरा है।
जी जी।
इन विधायकों को तो यूं करके मैं एम एल ए तुम JJP के हो, मंत्रालय सारा मेरा है।
जी।
उसी दिन मैंने जज किया था, मैंने एक बयान भी दिया था मैडम कि पहली बार देश की आजादी के बाद कोई गठबंधन सरकार बनी तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के बगैर बनी, जिसकी आज भी कोई फैसला नहीं हुआ।
हम्म जी जी देवेंद्र जी, इसका जवाब दीजिएगा।
नंबर दो,
आप विधायक हैं, पहली बार आजादी के बाद कोई सरकार बनती है, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम डिस्कस नहीं होता है, पद विभाग डिस्कस हो जाते हैं।
नहीं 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 ये सब सब डिस्कशन हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, बैठ के सब चर्चा में हुआ है, डिस्कशन भी हुआ है।
जी।
कॉमन मिनिमम प्रोग्राम डिस्कस हुआ था भी तो ये फैसले लागू किए गए हैं। अगर दो तीन फैसले आप देखेंगे विधानसभा सत्र में जो साथ के साथ जो दो तीन फैसलों पे लागू हुए तो वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत ही लागू हुए मैम, वो ऐसे थोड़ी लागू हो गए, विधानसभा में बैठ के तो लागू हुए वो।
हम्म हम्म जी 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 देवेंद्र जी, लेकिन मेरा आपसे JJP के विधायक के तौर पर सवाल ये कि राम कुमार गौतम, वही उसी सवाल पर स्टक हूं मैं कि राम कुमार गौतम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया, तुरंत नहीं दिया होगा, नाराजगी उनकी आप लोगों के सामने आई होगी, पार्टी के बीच में पहले आई होगी, आपसे भी कभी ना कभार डिस्कशन हुआ होगा कि भाई मेरी नाराजगी चल रही है।
नहीं, वो बैठते हैं विधानसभा में, मीटिंगें होती हैं, चंडीगढ़ मिलते हैं, बैठते हैं, चाय पानी इकट्ठा होता है, सबसे होता है, तो कांग्रेस के भी उनसे भी होता है, JJP के भी होता है, बीजेपी के विधायकों भी होता है।
जी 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 जी
वो तो जब वहीं इकट्ठे होंगे चर्चा भी होगी, चाय पानी भी होगी, लंच प्रोग्राम चले जब विधायक बने, गवर्नर साहब के हैं, उनके राज्यपाल जी के यहाँ जी, मुख्यमंत्री जी भी है, सबने दिया।
जी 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 चाय चाय पानी का शेड्यूल नहीं पूछ रही हूं मैं देवेंद्र जी, चाय पानी का शेड्यूल नहीं पूछ रही हूं मैं, पूछ रही हूं उनकी नाराजगी सामने आई होगी।
हाँ जी जी
नहीं, इतनी नाराजगी सामने नहीं आई थी, अगर आई होती तो ये नहीं आई थी, हमारे सामने नहीं आई ऐसी नाराजगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद देवेंद्र जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, अहम जानकारी साझा करने के लिए। जयप्रकाश जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप भी हमारे साथ में जुड़े, अपनी अहम राय हमारे साथ साझा करी। तो देवेंद्र बबली JJP विधायक हमारे साथ में जुड़े हैं, जिन्होंने साफ तौर पर कहा, और फिलहाल उनका कहना भी जायज है, विधायक हैं और जनता के प्रति उनकी जवाबदारी है, पार्टी के भीतर क्या चल रहा है उसके प्रति वो बोलना नहीं चाहते हैं। हालांकि जवाबदारी उनकी सुनिश्चित होती है और बनती भी है, लेकिन फिलहाल जब डिप्टी सी एम ही ये कह दे कि मेरे संज्ञान में मामला नहीं है तो विधायक क्या बोलेगा, विधायक कुछ नहीं बोलेगा। फिलहाल इस बुलेटिन में वक्त है फाइनल ब्रेक का, ब्रेक के उस पार भी खबरों का सफर लगातार जारी रहेगा। बने रहिए जनता टीवी के साथ।